वीडियो पर पहली बार आए हो तो वीडियो को सबसे पहले लाइक कर दे, चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करके बाजू में दिखने वाले घंटे को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दे।
वीवो। आज मैं आप लोगों को एक ऐसे स्मार्टफोन के बारे में बताने वाला हूं जो रिसेंटली वीवो ने अपना नया पेटेंट लिस्ट किया था। नोच को हटाने के लिए बहुत सारी कंपनीज बहुत सारे काम कर रहे हैं। लाइक Redmi K20 Pro की अगर बात करें तो इन्होंने पॉपअप कैमरा जैसे स्मार्टफोन्स को लेकर आए थे। अगर फिफ्थ कैमरा मैकेनिज्म की बात करें तो Asus 6Z के अंदर हमको देखने के लिए मिला था। अगर कुछ मैन्युफैक्चर की बात करें, इन्होंने शुरुआत कर दिया है अंडर डिस्प्ले कैमरा से, या फिर इसको इन डिस्प्ले कैमरा भी कह सकते हो। इन सब की बात अलग होगी तो एक कंपनी ऐसे निकल कर आ रहा है जो Flying Drone जैसी टेक्नोलॉजी के साथ एक नया पेटेंट लिस्ट कर दिया है, जो वीवो की फ्लाइंग कैमरा स्मार्टफोन अभी फिलहाल के लिए कहा जा रहा है, पर इसका एग्जैक्टली नाम अभी तक कुछ तय नहीं है। अगर इतिहास की अगर बात किया जाए तो सबसे बढ़िया कंट्रीब्यूट वीवो की हो सकती है इस एक इनोवेशन टेक्नोलॉजी के साथ अगर रियलिटी में ये स्मार्टफोन लॉन्च होगा। थैंकफुली ऐसी एक टेक्नोलॉजी वीवो ने पेटेंट तो फिलअप कर दिया है, इसके लिए तो एक सैल्यूट करना ही होगा। ये स्मार्टफोन की मैकेनिज्म की अगर बात करें, ये तो स्मार्टफोन ऊपर की तरफ से आने वाला एक ड्रोन स्मार्टफोन होगा जिसकी कंट्रोल आपके स्मार्टफोन के अंदर से आप कर सकते हो। अगर ड्रोन की बात करें तो फ्रंट साइड में डुअल कैमरा सेटअप दिया गया है और main primary sensor front side में दिया गया है जो 200 मेगापिक्सल्स कैमरा सेंसर होने वाला है। बाकी दो 18 प्लस 8 मेगापिक्सल्स की कहा जा रहा है। और इस ड्रोन के अंदर एक सेंसर भी फिट किया जाएगा जो खास तौर पर फेस डिटेक्शन ड्रोन रनिंग के लिए यूज होगा। ये स्मार्टफोन के साथ झेलने वाली मुश्किल की अगर बात करें तो ये स्मार्टफोन आसानी से बाहर तो आ जाएगा, पर देखने वाली बात ये होगी कि ये फिर से कैसे अंदर फिट हो सकता है। अगर ड्रोन्स की बात करें तो इनके पर्टिकुलर लोकेशन के ऊपर ये आराम से आकर पहुंच जाते हैं, पर ये स्मार्टफोन के साथ जिस तरीके से मैकेनिज्म किया जाएगा उसको यहाँ पर देखने वाली बात होगी। स्मार्टफोन के रेंडर की मदद से आपको इतना तो पता चल गया होगा कि ये स्मार्टफोन एग्जैक्टली काम करेगा तो भी कैसे है। यहाँ पर और एक सवाल आप कह सकते हो, ड्रोन को उड़ाने के लिए बैटरी कंजप्शन ज्यादा हो सकता है कि ये सब कुछ कैसे मैनेज होगा, इसके बारे में और कुछ जानकारी अभी तक फिलहाल के लिए नहीं है। मेन ये स्मार्टफोन की स्पेसिफिकेशंस की अगर बात करें तो ये smartphone eight G B RAM, twelve G B RAM दो वेरिएंट के साथ आने वाला है। एट जी बी रैम के ऊपर two hundred fifty six G B internal storage, twelve G B RAM के ऊपर five hundred twelve G B internal storage दी जा सकती है। दोनों स्मार्टफोन के अंदर एक्सपांड करने की सुविधा दी जाएगी अप टू 512 GB तक। नॉर्मली ये स्मार्टफोन फाइव जी वेरिएंट तो होगा ही, कहा जा रहा है ये स्मार्टफोन के अंदर 6000 mAh की बैटरी परफॉर्मेंस देखने के लिए मिल सकता है, जो कि स्मार्टफोन देखने में काफ़ी ज़्यादा बल्कि भी हो सकता है। और इसको चार्ज करने के लिए 120 वोल्ट की फास्ट चार्जिंग भी सपोर्ट मिल सकती है। ड्रोन स्मार्टफोन के अंदर ही चार्ज होगा या फिर इसको अलग से चार्ज करना होगा, ये देखने वाली बात होती है। स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट प्लस की प्रोसेसर स्मार्टफोन में मिल जाएगी और 6.9 इंचेस की full H plus super AMOLED display smartphone में मिल जाएगी। 144 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट के साथ ये स्मार्टफोन धमाल मचाने के लिए शायद जल्दी हमको देखने के लिए मिल सकता है। तो दोस्तों आपको इस स्मार्टफोन की जानकारी जानकर कैसे लगा होगा चार्ट सेक्शन में बता सकते हो। फिलहाल के लिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगा तो जल्दी से इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। मैं मिलता हूँ आपको और एक वीडियो के साथ। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत ही धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।